ट्रस्ट डेफिसिट, यहां पर एक मुद्दा यह भी है कि सरकार जो अपनी योजनाएं लाती हैं उस पर भरोसा और एतबार, तो बात सवाल उठता है क्या हुआ तेरा वादा, क्योंकि आपने इन्वेस्टर को वादा कर दिया कि आप इंडस्ट्री लगाओ आपको सब्सिडी देंगे, आपको इतना परसेंट प्लांट का खर्चा जो हम दे देंगे, आपको जीएसटी हम इतना रिइम्बर्स कर देंगे, आपका हम ये माफ कर देंगे, पावर प्लांट लगाओगे उसका 50% आपको हम दे देंगे, सोलर लगाओगे उसका इतना दे देंगे, लेकिन वो लास्ट में दिया, चक्कर काटना पड़ रहा है उसके लिए। बार बार आप सचिवालय जा रहे हैं, उद्योग भवन जा रहे हैं, विकास भवन जा रहे हैं, तो ऐसे इंडस्ट्री वाला कितना काम कर पाएगा? तो ये चक्कर काटने वाला प्रॉब्लम है। और पॉलिसी जो है वो एक नहीं रह रही है, बार बार बिहार में पॉलिसी जो है वो बदल रही है। कभी कैपिटल सब्सिडी की बात होती है, कभी इंटरेस्ट सब्सिडी की बात होती है, कभी उसको विड्रॉ कर लिया जाता है। क्या बिहार सोलर में आगे निकल गया है? सोलर का सब्सिडी बंद कर दिया गया। क्या बिहार को सोलर की जरूरत है कि नहीं है? बंद कर दिया गया। तो अब आप अब टेक्निकल इंस्टीट्यूट की बिहार को जरूरत है कि नहीं है? इंजीनियरिंग कॉलेजेस की, मैनेजमेंट कॉलेजेस की बहुत जरूरत है। थ्रस्ट एरिया दिया गया था, हटा दिया गया कि नहीं चाहिए, ठीक है। तो आप जब अपनी पॉलिसीज को बनाएंगे ही नहीं सही से, तो फिर कैसे काम होगा? और वो पॉलिसी क्यों नहीं बनाते हैं? क्योंकि जनता जब वोट देने जाती है उसको इससे कोई मतलब है ही नहीं। क्या तुम लोग को ये सब पॉइंट्स मैं बोल रहा हूं कभी पहले विचार करते थे इसके ऊपर में? नहीं। तुम लोग जब वोट देते हो तो ये सब मुद्दा होता है तुम्हारे लिए? तकनीकी संस्थान मुद्दा होता है? नहीं। हम एक बार एक पोस्ट लिखे थे कि डीएनए नहीं तकनीकी संस्थान होना चाहिए मुद्दा। बिहार का चुनाव का मुद्दा जो होना चाहिए वो बिहार का विकास होना चाहिए। ये जाति वो जाति, ये धर्म वो धर्म, ये सब नहीं होना चाहिए। लेकिन डेमोक्रेसी में क्या कहते हैं? In democracy you get what you deserve. हम लोग को वही मिल रहा है जो हम लोग, कोई भी मुद्दा आज तक इंडस्ट्रियलाइजेशन के मुद्दे पे हुआ क्या? कोई भी चुनाव, किसी चुनाव में हुआ कि बिहार का औद्योगिकरण? अगर औद्योगिकरण मुद्दा बन जाए तो क्या औद्योगिकरण होगा कि नहीं होगा? होगा। लेकिन डिमांड तो करो, इसकी मांग तो करो। सरकारी नौकरी की मांग करोगे तो औद्योगिकरण कभी भी नहीं होगा।